नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। त्रिपुरा में विधानसभा चुनाव के बाद हुई हिंसा का जायजा लेने के लिए मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस के नेताओं की संसदीय जांच टीम शुक्रवार को अगरतला पहुंची, लेकिन भीड़ ने नेताओं पर हमला किया। टीम 12 मार्च तक यहां रुक सकती है, जिसके बाद यह रिपोर्ट पेश करेगी और 13 मार्च से शुरू हो रहे संसद के सत्र में इस मामले को उठाएगी। सीपीआई त्रिपुरा के राज्य सचिव और पूर्व मंत्री जितेंद्र चौधरी ने कहा कि शुक्रवार शाम बीसलगढ़ के नेहलचंद्र नगर बाजार में संसदीय दल पर हुए भयानक हमले के कारण शनिवार को होने वाले कार्यक्रमों को मजबूरन स्थगित करना पड़ा है। कांग्रेस और माकपा के सूत्रों ने कहा कि जब संसदीय दल के सदस्य सिपाहीजला जिले के हिंसा प्रभावित विशालगढ़ गए तो सत्ताधारी बीजेपी समर्थित कुछ लोगों ने उन पर हमला कर दिया। उन्होंने हम पर हमला किया और पथराव किया। हमारे 3-4 वाहनों में तोड़फोड़ की गई है। माकपा ने एक बयान में कहा, सांसद उनके साथ गए, कांग्रेस नेता तुरंत वहां से चले गए और बड़े हमले से बच गए। पुलिस के एक बयान में कहा गया है कि स्थानीय विधायकों और नेताओं के साथ सांसदों को विशालगढ़ के नेहल चंद्र नगर में एक अनिर्धारित दौरे के दौरान नारेबाजी का सामना करना पड़ा। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने घटना की निंदा की। रमेश ने ट्वीट किया, कांग्रेस नेताओं के एक प्रतिनिधि मंडल पर आज त्रिपुरा के विशालगढ़ और मोहनपुर में बीजेपी के गुंडों ने हमला किया। प्रतिनिधिमंडल के साथ कई पुलिस ने कुछ नहीं किया। शनिवार को बीजेपी वहां एक विजय रैली कर रही है। ये पार्टी प्रायोजित हिंसा की जीत है। 2 मार्च को विधानसभा चुनाव के नतीजे घोषित होने के बाद से राज्य में हिंसा की करीब 1200 घटनाएं हुई हैं। कांग्रेस और माकपा नेताओं ने कहा कि संसदीय दल में 4 लोकसभा सांसद और 3 राज्यसभा सांसद शामिल हैं। इन्हें 3 समूहों में विभाजित किया गया है। ये 3 जिलों पश्चिम त्रिपुरा, सिपाहीजाला और गोमती में हिंसा प्रभावित गांवों और शहरी क्षेत्रों का दौरा कर रहे हैं। पार्टियों के स्थानीय विधायक P R Natarajan, Ranjita Ranjan, A A Rahim, Abdul Khaliq, Bikash Ranjan Bhattacharya, Vinay Vishwam और एलाराम करीम सहित संसदीय टीमों के साथ थे। ऐसे ही बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।